चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग question नंबर बीस को सॉल्व करते हैं। देखिए question नंबर बीस क्या कह रहा है, रामकली ने किसी वर्ष के प्रथम सप्ताह में रुपया पाँच पचास की बचत की और फिर अपनी साप्ताहिक बचत सत्रह दशमलव पाँच बढ़ाती गई। यदि नवें सप्ताह में उसकी साप्ताहिक बचत रुपया दो सौ सात दशमलव फाइव जीरो हो जाती है तो यन ज्ञात कीजिए। क्या कह रहा है, इसने किसी वर्ष के प्रथम सप्ताह में कितनी बचत की, पचास रुपए की बचत करी। तो फर्स्ट वीक कितनी बचत करी, पचास रुपए की बचत कर ली। और नेक्स्ट क्या कर रही कि अगले सप्ताह में कितना बढ़ा रही पैसा, सत्रह दशमलव पाँच की बचत करती है। तो पचास प्लस सत्रह दशमलव पाँच कितना हो जाएगा, पचास दस साठ सात सड़सठ दशमलव पाँच, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या हुआ, फिर पैसा यानी कि थर्ड सप्ताह में फिर बढ़ाएगी, कितना बढ़ाएगी, सत्रह दशमलव पाँच। तो इससे सत्रह दशमलव पाँच बढ़ा दी तो सड़सठ दशमलव पाँच था, फिर कितना बढ़ा दिया इसने, सत्रह दशमलव पाँच बढ़ा दिया। इसी तरीके से फिर सत्रह दशमलव पाँच बढ़ा देगी, सड़सठ दशमलव पाँच और प्लस सत्रह दूनी चौंतीस एक पैंतीस, ऐसे बढ़ा देगी। और यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, दशमलव पाँच पाँच दस, दस के शून्य हासिल एक, और सात एक आठ सात पंद्रह, पंद्रह के पाँच हासिल एक, और एक एक दो और दो छः आठ। और यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, पाँच पाँच दस के शून्य हासिल, यहाँ पे होगा जीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा जीरो फाइव और सात पाँच बारह, बारह के दो हासिल एक, और छः एक सात तीन दस, एक सौ दो। और देखिए हमारी श्रेणी क्या बन रही है अब, और इसका जो आखिरी पद क्या कह रहा है, आखिरी पद क्या है, दो सौ सात दशमलव पाँच जीरो। एक कब का पैसा है, नवें सप्ताह का, यानी कि किस सप्ताह का है, नवें सप्ताह का पैसा है। तो देखिए हमारी श्रेणी क्या बन रही है, हमारी श्रेणी क्या बन रही है, पहला पद पचास, दूसरा सड़सठ दशमलव पाँच, तीसरा पद क्या बन रहा है एट्टी फाइव, और next one hundred two point five, ऐसे ऐसे बन रहा। और लास्ट का पद है दो सौ सात दशमलव पाँच जीरो। तो इसमें देखिए हमारी श्रेणी बन गई, और श्रेणी कैसी है, समांतर श्रेणी, क्योंकि इसके बीच का आप सर्वांतर देखिएगा तो सर्वांतर कितना आएगा, सेवनटीन पॉइंट फाइव। तो चलिए देखते हैं इसका प्रथम पद क्या है। प्रथम पद फिफ्टी है, सर्वांतर डी, क्योंकि सत्रह दशमलव पाँच से बढ़ जा रहा है तो सर्वांतर डी क्या है, सत्रह दशमलव पाँच, या फिर आप लोग घटाकर भी चेक कर सकते हैं।
और हमारा ए एल यानी कि लास्ट पद क्या है, दो सौ सात दशमलव पाँच जीरो, और हमें एन क्या करना है, कैलकुलेट करना है। चलिए हम लोग हल करते हैं। ए एल इक्वल टू होता है A plus N minus one of D, और ए एल कितना है दो सौ सात दशमलव पाँच zero is equal to A, A कितना है फिफ्टी, एन कैलकुलेट करना है, डी कितना है सत्रह दशमलव पाँच। हल कर लीजिए इसको, यहाँ पे प्लस साइन रहेगा, ठीक है। चलिए हम इसको एक बार फिर से लिख देते हैं, दो सौ सात दशमलव पाँच zero fifty plus N minus one of D, और डी कितना है सत्रह दशमलव पाँच। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसको इसमें ऊपर नीचे दस से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, या फिर आप लोग इस, चलिए हम लोग इसमें पूरे में दस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, दोनों तरफ। तो दोनों तरफ दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या हो जाएगा, दो सौ सात दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो हज़ार पचहत्तर हो जाएगा, इज इक्वल टू दस से मल्टीप्लाई करिए पचास दाम पाँच सौ प्लस एन माइनस वन, और दस से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा एक सौ पचहत्तर। अब इसको आसानी से आप लोग सॉल्व कर लीजिए। तो दो हज़ार पचहत्तर इज इक्वल टू पाँच सौ प्लस एक सौ पचहत्तर एन मल्टीप्लाई करिए, एक सौ पचहत्तर एन माइनस एक सौ पचहत्तर। अब पाँच सौ में से एक सौ पचहत्तर घटा दीजिए, घटाइए, दस में से पाँच गया क्या हो जाएगा पाँच, और यहाँ पे क्या बचा नौ, और नौ में से सात गया दो, और यहाँ पे क्या बचा चार, और चार में से एक गया तीन, प्लस एक सौ पचहत्तर एन। इस तीन सौ पच्चीस को इस तरफ भेज दीजिए, क्या हो जाएगा दो हज़ार पचहत्तर माइनस तीन सौ पच्चीस इज इक्वल टू एक सौ पचहत्तर एन। चलिए अब हम लोग इसको हल कर लेते हैं। देखिए क्या हो जाएगा, हमारे पास क्या है एक सौ पचहत्तर एन, और एक सौ पचहत्तर एन इज इक्वल टू क्या है दो हज़ार पचहत्तर माइनस तीन सौ पच्चीस। हल करिए, पाँच में से पाँच घटा दीजिए जीरो, सात में से दो गया पाँच, और यहाँ पे बचा जीरो, उधार लेकर के आएंगे दस, और दस में से तीन गया सात, और यहाँ पे क्या बचा एक, यहाँ पे क्या है एक सौ पचहत्तर एन। अब देखिए एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक सत्रह सौ पचास बटे में इसको बटे में आ जाएगा ये एक सौ पचहत्तर, और काटिए देखिए एक सौ पचहत्तर दहामा क्या हो जाएगा सत्रह सौ पचास, तो एन इज इक्वल टू क्या हो गया टेन। यानी कि जो दसवां सप्ताह है, दसवें सप्ताह में उसका पैसा कितना हो जाएगा दो सौ सात दशमलव पाँच जीरो। यही हमसे पूछा जा रहा है, एन ज्ञात कीजिए, तो एन हमारे पास आ चुका है टेन, तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। तो लिख दीजिए, अतः दसवें सप्ताह में सप्ताह में उसकी बचत दो सौ सात दशमलव फाइव जीरो हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। आप लोगों को अगर कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। चलिए गाइस, आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.